आज मैं बनाने जा रही थी बहुत ही इंस्टेंटली बन जाने वाली ये वेजिटेबल Tehri, मसाला पुलाव, इंस्टेंट बिरयानी, आप इसे कोई भी नाम दे सकते हैं। तो इसके लिए मैंने सबसे पहले सारे वेजिटेबल्स ले लिए। आपके पास जो भी वेजिटेबल्स हो आप ले सकते हो आपकी चॉइस के। उसमें मैंने मिलाया थोड़ा सा फेंटा हुआ दही, थोड़ा सा अदरक लहसुन का पेस्ट और उसमें जाएंगे कुछ मसाले। मैंने सबसे पहले डाला धनिया पाउडर, जीरा पाउडर, लाल मिर्च, थोड़ी सी हल्दी, थोड़ा सा नमक और उसके बाद मैंने मिलाया कश्मीरी लाल मिर्च, इससे कलर अच्छा आता है, थोड़ा सा धनिया, थोड़ा सा पुदीना और मेरे पास फ्राइड अनियन थे, आप चाहो तो फ्राई करके भी डाल सकते हो। इससे ना थोड़ा वो फ्लेवर आ जाता है बिरयानी बिरयानी जैसा, पुदीना और ये प्याज डाल के। Then मैंने पैन में ऑयल गरम किया, उसमें सारे खड़े मसाले डाले। कोई भी मसाला ऐसा है जिसका फ्लेवर आपको पसंद नहीं है तो आप उसे हटा सकते हैं। Then इसमें मैंने चॉप्ड अनियन डाल दिया। चॉप्ड अनियन थोड़ा सा जैसे ही फ्राई हो जाएगा, इसके अंदर जो मैंने मैरिनेट किए हुए वेजिटेबल्स रखे थे, मिनिमम बीस मिनट आप ज़रूर मैरिनेट करना, वो सारा का सारा हम इसमें डाल देंगे। इसको अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे और ढक के इसको थोड़ी देर के लिए पका देंगे। जब ये थोड़े से पक जाएंगे, इसमें मैंने मिलाया हरी मिर्च, आप चाहे तो काट के भी डाल सकते हैं। मैंने साबुत डाली है, साबुत डालने से इसका फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। उसके बाद जब ये मसाला अपना कोरमा छोड़ दे तो मैं इसमें मिलाऊंगी सोक्ड राइस, जो मैंने बीस मिनट पहले भिगो के रख दिए थे। इससे चावल बहुत खिले खिले भी बनते हैं और बहुत अच्छे लंबे भी हो जाते हैं। Then मैंने इसके अंदर मिलाया पानी। पानी आपका चावल जितना लेता है उसके हिसाब से डाल दीजिए। मैंने ऊपर से भी इसके अंदर थोड़े से प्याज डाले फ्राइड, थोड़ा सा घी डाला और थोड़ा सा धनिया और पुदीना डाला। इसको अच्छे तरीके से मिक्स किया। उसके बाद मैंने इसको पकने के लिए छोड़ दिया। पकने के बाद आप गैस को बंद करके छोड़ दीजिए और इसकी स्टीम प्रॉपर तरीके से अपने आप निकलने दीजिए। Then उसके बाद मैंने इस राइस को मिलाया। ये बहुत ही अच्छा लग रहा था, खाने में बहुत ही टेस्टी होता है। उसके बाद शाम को हम ऐसी जगह पर गए थे जहाँ पर खुला आसमान था, एयरपोर्ट की जगह थी, फ़्लाइट्स आ रही जा रही थी, बहुत ही अच्छा मौसम था और हमने खुले आसमान के नीचे बैठ के ये Tehri अपनी इंजॉय करी।